अमात्रिक शब्द एवं वाक्य ठीक है अमात्रिक शब्द सबसे पहले हम समझते क्या होता है अमात्रिक शब्द होते हैं जिनके अंदर हम किसी मात्रा को नहीं लगाते हैं बिना मात्रा वाले शब्द जिनने हम कहते हैं अमात्रिक शब्द, तो आईए हम अमात्रिक शब्द पढ़ते हैं, जैसे फल, फल, मटर, मटर, शलजम, जग, बतक, थरमस, थरमस चलिए, अब हमारे सामने कुछ शब्द हैं, जिन्हें हमें बोलना है, ठीक है, आप मेरे साथ साथ बोलेंगे, दोहराएंगे कलकल, खलकल, चलचल, जनजन, धनधन, मनमन खग, खग, मग, ठग, ठग, दस, दस, नस, नस, रस, रस कनक, खनक, भनक, अमन, चमन, गमन, गमन कुछ और शब्द पढ़ते हैं, धड़क, भड़क, सड़क, कहर, जहर, शहर, शहर अगला शब्द, अच्कन, अच्कन, बच, बच, पन, बच्पन, पच, पच, पन, पच्पन चम, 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 टम, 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 तम, गणपत, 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 धनधन, पतपत, धनपत नफ नफ रत अर अर हर अरहर मगहर मगहर और अजहर अजहर तो अभी हमने देखे ऐसे शब जो की बिना मात्राओं से मिलकर बने हुए आपको भी इस तरह से और अभ्यास के लिए इन शब्तों को पढ़ना है और अभ्यास करना है चलिए तो अभी हमने देखे तीन अक्षर के चार अक्षर के मिलकर बने हुए शब्द अब उन्ही शब्दों के जाहता से हम छोटे-छोटे वाक्य बनाएंगे और पढ़ेंगे चलिए मिलकर पढ़ते हैं यश उट यश उट जब कर डर्मत सच कह रत पर चड हट मत कर घर तक चल अब सच अब सब सच कह चट पर मत चड अमर चल कलश भर भजन कर करम कर कलश मत पटक पलक मत जपक कमल इधर रक गगन यह खबर पढ़ सड़क पर मत जगर अमन बतक पर नजर रक अजय सरल डगर पकड़ शर्बत चक कसरत कर अचकन पहन अचकन पहन दशरत मतलब समझकर पढ़ खटमल मत पकड, करवट बदल, कसरत गलत मत कर, पनघट पर चलकर बरतन भर, गणपत बरतन कसकर रगट तो अभी हमने देखे कि किस तरह से दो अक्षरों के, चार अक्षरों के, तीन अक्षरों के शब्दों को मिला कर, हम छोटे-छोटे वाक्यों का निर्मान कर सकते हैं, और उनका अभ्यास कर सकते हैं आप लोगों को भी इसी तरह से घर पे और अभ्यास करना है चलिए तो अब हम थोड़ से और शब्दों से बने वाक्य पढ़ेंगे जैसे करण उठ करण उठ सड़क पर टहल करवट मत बदल उठकर अब कसरत कर बदन पर उबटल मल गर्दन मत जटक नल पर चलकर कलश भर कलश रखकर भजन कर पवन अब हवन कर भजन वह हवन कर चरण पकड तो देखा आपने किस तरह से हम शब्दों से बने छुट छुटे वाक्य बना कर अपना और अभ्यास बढ़ा सकते हैं ठीक है चलिए अब आगे देखते हैं सो प्यारे बच्चों अभी हमने देखा किस तरह से हम दो अक्षर तीन अक्षर और चार अक्षरों की शब्दों को मिला कर चुट चुटे वाक्य बना सकते हैं ठीक है आईए बढ़ते हैं अभ्यास की तरफ यहां पर देखिए पहला मिलाकर शब्द लिखिए ठीक है यहां पर अक्षर अलग-अलग दे रखें हमें उन्हें मिलाकर लिखना है तो पहला देखिए क्या है ठ, न, ठन ठन ठीक है नमबर ख, ख देखिए कलश तो हम इसे मिलाकर लिखेंगे कलश कलश फिर देखिए ग, बस फिर देखिए र, ब, ड, र, ब, ड, रबड पच, पन पच, पन कट, हल क्या लिखेंगे हम क, ट, ह, ल कट, हल फिर देखिए च, नमबर का शर्बत हम लिखेंगे शर, ब, त शर्बत और देखिए ज, अचकन अ, च, क, न, अचकन ठीक है आगे देखते हैं नमबर दो पर देखिए यहाँ पर भी हमें चित्र भहचान कर इनके शब्द लिखने ठीक है तो आप लोग तैयार है पहला दिस्तर कौन सा आपको दिखाए दे रहा है किसका चित्र बना हुए यह कलश का ठीक है तो हम यहाँ लिखेंगे कलश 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 दूसरा चित्र देखिए क्या है यह अजिगर अजगर अजिगर ठीक है फिर देखिए किसका चित्र है यह बस बस नमबर चार पर देखिए क्या है यह शर्बत आप लोग सब पीतें इसके बाद हम देखेंगे नमबर यहाँ पर देखिए नमबर पांच यह नमबर भी क्या दे रखा है मटर मटर क्या है ये मटर ये क्या है मगर ये क्या है थर्मस और ये टब तो अब आप लोग देख सकते किस तरह से हम चित्र देखकर छोटे छोटे शब्द लिखने की कोशिश करेंगे ठीके आगे बढ़ते प्रश्न तीन देखिए खाले स्थान पर सही शब्द चाट कर हमें लिखना है पहला देखिए बढ़ते हैं क्या लिखा है क डैश पर कलश भर तो आपके पास दो अप्शन है नल पर कलश भर या जल पर कलश भर तो क्या होगा उत्तर नल पर कलश भर तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे नल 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 कसरत कर होगा तो कौन सा उत्तर सही होगा कसरत कर अब कसरत कर इधर ग़ देखिए इधर उधर मत टहल या इधर उधर मत भटक तो क्या होगा इधर उधर मत टहल या इधर उधर मत भटक ठीके तो हम क्या लिखेंगे इसमें भटक आप इधर उधर मत भटको भटक गर गर देखिए अजय सरल डैश पकड अजय सरल सडक पकड या अजय सरल डगर पकड तो बच्चों डगर का मतलब होता है रास्ता आगे देखिए इड़ा डैश मतलब समझकर पड तो दशरत मतलब समझकर पड या खटमल मतलब समझकर पड तो क्या होगा हो उत्तर दशरत मतलब समझकर पड दश दशरत मतलब समझकर पढ़।